ब्रेक अप के बाद गांजा साइकोसिस इसके बारे में आज मैं आपसे बात्चीत करने वाला हूं एक केस्ट्री बताने वाला हूं आए आपका स्वागत है मेरा नामें डॉक्टर दीपक केड़कर में मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ति दग्यों महाराष्टी में अकोला में प्रैक्टिस करता हूं एक युग उसने अभी फिलाल मतलब रिसेंटली उसने बीकॉम किया है राइजुएशन किया है कॉमर्स में करके अच्छे लोग है सब मतलब फाइनेंशली वेल सेटल बीकॉम के इसमें है एक लड़की के चकर में आग игра तो काफी साला मतलब उसका मिलना जूलना डैटिंग लड़के अलग Qué अख च्छित लड़कें घर में बताया नहीं लड़के में अपने घर में रफाह्ठाय है वहां किया उसको पढ़ाही में ज्यादा इंट्रेस्ट नहीं बस इसके साथ में घुमो फिरो टेटिंग करो वाट्साइप करो लड़की के उपर पैसा खर्चा करो घर से पैसे मिलते थे इसने सची में चोड़ दिया और उसने लड़की के साथ में देखा तो इसका पूरा ब्रेक्डाउन तर jem स्च्ची मेरे को छोड़ दिया और उसको इतना उसका सदमा पहुँश गया कि वो तो मतलब समझानी कि भाई उस ने शराव उस दिन पी लिया उसने उस सारे सिगरेटि पी लिया var कि अने विण साथ बोतल भीर की पिलिया उस दिम और दूसरे दिन से उसने गांजा पिना चालों कर लिए 9 अग मतलब बात बैक aitंप में भाते करना हिब घर मेर्ने लेना है फिर आ cannabis कोई लोग मेरा कशा कर रहा है कवर्य अतने बारे में बात करे है कि कोई लोग मेरे को माड़ लड़की ने मेरी बदकी किया। मैं आदमी में पुरुष ने हूँ और उसने मेरी बदकी कर दिया और अब मेरा जीवन तो मैं खतम हो जाओंगा मैं खुद कुछ कर लेगा। अब उसको पकड़ना और उसको बचाना वह एक प्राप्लेम हो गया। माबाब ने लड़की को मिले उसको बोले तुने ऐसा कुछ बोला है किया तुम नभू सगए तुम नभू सगए मगर आप सिगरेट पीते थे बहुत ज्यादा इसलिए मैंने आपको छोड़ा था मैं था अब दोस्तस उसके साथ में मैं हूँ मगर अपने आपको सम्मालो मैं ने आपको बोल के छोड़के गई मगर ये तो पुरा पागल्पन जैसा इसको हो गया था गभार करना कठिन उसको हमने होस्पिटलाइस किया होस्पिटलाइस करने के बाद मुषका गांजा तो ने रशेठे बंद कर दिया purु को कवरे के पाद में उसका यह उसने वो लड़कीOUT को खिशाया और है जो में काफिए इसके पहले भी वीडियो दे चुका हूं कि break-ups काफी हो रहे और उसमें फिर वो बच्चे जो है ना भी वो उसको सहन नहीं कर पारे उसको face नहीं कर पारे ये break-ups को और फिर उसमें फिर वो कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ को psychological problem चलो हो जाते हैं तो ये लड़कों ने लड़कों ने दुनों भी ख्यार रखना चाहिए कि हम इतना ज्यादा emotionally involved हो जाते हैं उसके पहले हम कहां तक जाना कौन से level तक जाना कौन से हथ तक जाना है हमने पहले decide करना ज़रूरी है क्या सिर्फ friendship रखना है या कुछ आगे जाके शादी करना है मैं इस प्रकार का हो तो लोगों ने केर लेना चाहिए और केर लेकिए ही अपना काम करेंगे अपना जिवन जिएंगे तो पढ़ाई भी अच्छे होंगे अपना फ्यूजर बेच्छा बन जाएगा ये वीडियो आप सभी दोस्तों को आपके शेयर करो काफी लोगों के झाल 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